हैं जिनको अभी तक L.C.M लेना नहीं आता है, तो आज की वीडियो में आप सीखेंगे L.C.M कैसे लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, L.C.M कैसे निकालते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल हमने लिए हैं दोस्तों। कैसा भी आपका संख्या दिया जाएगा आपको L.C.M लेने में कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, शॉर्ट ट्रिक से आप उसका L.C.M निकाल लेंगे। अब देखिए आठ है, सोलह है, चौबीस है, ये आपको संख्या दी गई है, इसका आपको मान लीजिए L.C.M निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? देखिए जो सबसे बड़ी संख्या होगी उसे आप ऊपर लिखेंगे। ठीक है, सबसे बड़ी संख्या है चौबीस। ठीक है दोस्तों, सबसे बड़ी संख्या क्या है इसमें चौबीस है, ऊपर लिख लिया। जो छोटी संख्या है उसे आप नीचे लिखेंगे, छोटी संख्या आपकी आठ रहेगी और सोलह रहेगी। देखिए दोस्तों, इसमें आपको तीन से चार टाइप की संख्याओं का L.C.M लेना सिखाऊंगा। वीडियो को आप अंत तक देखेंगे तो पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है, आप कहेंगे ये तो सर हमें आता है, तो आप वीडियो छोड़ देंगे, लेकिन पूरा वीडियो देखेंगे तो तीन से चार टाइप का L.C.M लेना बताऊंगा मैं आपको। ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना है, ये चौबीस जो आपने लिया है, ये चौबीस आठ से कट रहा है, कट रहा है तो आठ को छोड़ देंगे, लेकिन हमें क्या करना है, सोलह से भी काटना है। तो देखिए हमें चौबीस का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो चौबीस ही रहेगा, सोलह से नहीं कटेगा। चौबीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे, दो से करेंगे कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। अब अड़तालीस को काटेंगे, सोलह से कट रहा है कि नहीं कट रहा, अड़तालीस सोलह से कट रहा है आपका, चौबीस से भी कट रहा है और आठ से भी कट जाएगा। आठ से तो आपका चौबीस भी कट रहा है, इसलिए आठ को छोड़ देंगे। ठीक है, सोलह से चेक करेंगे, सोलह से आपका अड़तालीस कट रहा है, चौबीस से भी कट रहा है, अड़तालीस हो जाएगा दोस्तों आपका L.C.M. क्लियर हो गया? नहीं हुआ तो दूसरे एग्जाम्पल में क्लियर हो जाएगा। क्या करना है दोस्तों, वही करना है, जो सबसे बड़ी संख्या है उसे ऊपर लिख लीजिए। बीस सबसे बड़ी संख्या है ऊपर लिख लिया, छोटी संख्या को नीचे लिखेंगे बारह और पंद्रह को। ठीक है, क्लियर हो गया। बीस का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो बीस ही रहेगा, तो बीस आपका देखिए पंद्रह से भी नहीं कटेगा, बारह से भी नहीं कटेगा। बीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे चालीस हो जाएगा, चालीस आपका बारह से भी नहीं कटेगा, पंद्रह से भी नहीं। बीस का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों, साठ हो जाएगा। अब साठ आपका देखिए बारह से कट जाएगा, बारह पच्चीस साठ होता है और पंद्रह चौके साठ होता है, और बीस से भी कट रहा है साठ आपका, तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका L.C.M हो जाएगा। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया दोस्तों। अगला एक और एग्जाम्पल दिया गया है, इसको देख लेते हैं। ठीक है, देखिए सबसे बड़ी संख्या इसमें कौन सी दी गई है, आठ दी गई है। ठीक है, आठ को ऊपर लिख लीजिए। छोटी संख्या कौन कौन सी है नीचे, तीन है, छः है, चार है। ठीक है, चार से आपका आठ कट रहा है, इसको चार से छोड़ दीजिए। अब आठ का मल्टीप्लाई एक से करेंगे आठ ही रहेगा, दो से करेंगे आठ दूना सोलह हो जाएगा, तो सोलह आपका तीन से नहीं कटेगा। आठ का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। आठ का मल्टीप्लाई कितने से करेंगे, तीन से करेंगे कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तो चार से तो चौबीस कट रहा है, आठ भी कट रहा है, इसलिए हमने चार पहले ही छोड़ दिया। तो तीन से आपका चौबीस कट जाएगा और छः चौके चौबीस कट जाएगा, इसलिए चौबीस ही क्या हो जाएगा आपका L.C.M हो जाएगा। इस संख्या का L.C.M क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अगला एग्जाम्पल है सात का, चार का, आठ का आपको L.C.M लेना है। ठीक है दोस्तों, इनका आपको L.C.M लेना है तो कैसे लेंगे? देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आपको विषम संख्या दी जाएगी, देखिए विषम संख्या यहाँ पर की है, विषम संख्या दी गई है, ठीक है, सात, आठ से मल्टीप्लाई कीजिए बड़ी संख्या का। ठीक है दोस्तों, देखिए आप इसमें ऐसा करेंगे, आठ बड़ी संख्या ऊपर ले ली, ऐसे भी निकल जाएगा, छोटी संख्या सात है और चार है नीचे ले लिया, आठ का मल्टीप्लाई एक से करेंगे आठ रहेगा, आठ दूना सोलह हो जाएगा, सात से नहीं कटेगा, आठ चौबीस हो जाएगा, सात से नहीं कटेगा, बत्तीस हो जाएगा, सात से नहीं कटेगा, चालीस हो जाएगा, वो भी सात से नहीं कटेगा। तो देखिए इसके लिए ट्रिक क्या है, ट्रिक है आपकी एक विषम संख्या है ना, इन तीनों संख्याओं में विषम संख्या क्या है आपकी, एक है, तो इस विषम संख्या का मल्टीप्लाई करो आप बड़ी वाली संख्या से। ठीक है, विषम संख्या का मल्टीप्लाई करो आप बड़ी वाली संख्या से, आठ सत्ते कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। ठीक है, अब इस छप्पन को काट के देखिए आप, आठ से कट जाएगा आठ सत्ते छप्पन, और सात से भी कट जाएगा सात अट्ठे छप्पन, और चार से भी कट जाएगा चार एकम चार और चार चौके सोलह, चौदह चौका छप्पन, तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका L.C.M हो जाएगा। क्लियर हुआ? अभी और भी आगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की संख्याओं का आपको सिखाऊंगा L.C.M लेना। ठीक है दोस्तों, आपको देखो यहां भी बता देता हूं, तीन एक क्या है, तीन आपकी विषम संख्या है। ठीक है, पहले नहीं बताया था इस क्वेश्चन के लिए, पहले ये क्लियर किया इसलिए यहां भी बता देता हूं। विषम संख्या है तीन आपकी, और बड़ी संख्या क्या है आपकी आठ। तो देखिए विषम संख्या का मल्टीप्लाई आपने किससे किया, बड़ी संख्या से किया, आठ या चौबीस, L.C.M आ गया। यहां भी आपने क्या किया, बड़ी संख्या का मल्टीप्लाई विषम संख्या से किया, आपका L.C.M आ गया। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया। देखिए यहां पर तो एक संख्या है विषम, यदि आपको दो संख्या विषम दे दी जाए, यदि आपको दो संख्या विषम दे दी जाए तब कैसे करना है, ठीक है, वो भी देख लेते हैं दोस्तों। ठीक है, यदि समझ में आ रहा है तो एक लाइक कर दीजिए। ठीक है, आगे भी समझ लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल लिया हुआ है, तीन है। अगला एग्जाम्पल है, देखिए यहाँ पर दे रखा है तीन है, छः है, तेरह है। ठीक है दोस्तों, देखिए अब आपको करना क्या होगा, बड़ी संख्या क्या है आपकी, बड़ी संख्या आपकी विषम है, और यहाँ पर बड़ी संख्या क्या है छः, दोनों का कर दीजिए मल्टीप्लाई, तेरह छः कितना होता है, अठहत्तर होता है। क्लियर हो गया। अब अठहत्तर को आप तीन से काटेंगे कट जाएगा, तो अठहत्तर आपका दोस्तों कट जाएगा। ठीक है, छः से कट जाएगा, तेरह से भी, तो अठहत्तर ही क्या हो जाएगा आपका, L.C.M हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। मैंने आपको क्या बताया है, बड़ी संख्या का मल्टीप्लाई कीजिए और जो विषम संख्या है उसका भी मल्टीप्लाई कीजिए। क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पर तीन दिया गया है, तीन भी क्या है, एक विषम संख्या है। ठीक है, और तीन एक ऐसी विषम संख्या है जिससे कि छः कट रहा है। ठीक है, इसलिए हम तीन को छोड़ देंगे, जैसे मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताया था। ठीक है, तीन से छः कट रहा है इसलिए हम छोड़ देंगे, यदि नहीं कटता तो हमें इसका भी मल्टीप्लाई करना पड़ता। ठीक है, आगे देखते हैं।
तेरह है, सात है, ग्यारह है। यहाँ पर आप दोस्तों देखेंगे तेरह है, सात है, ग्यारह है। यहाँ पर तीनों ही आपको क्या लिया गया है? विषम संख्या लिया गया है। ठीक है, तीन क्या लिया गया है? तीनों ही विषम संख्या लिया गया है। और यहाँ पर एक संख्या से कोई दूसरी संख्या नहीं कट रही। जैसे यहाँ पर तीन से तो छह कट रहा है, लेकिन यहाँ पर एक संख्या से कोई दूसरी संख्या नहीं कट रही और तीनों ही विषम संख्या है। तो इनका आप L.C.M लेंगे, तीनों विषम संख्याओं का, तीनों का आपस में करना पड़ेगा मल्टीप्लाई। ठीक है दोस्तों, तीनों का आपस में क्या करना पड़ेगा? मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो तेरह सत्ते कितना होता है? इक्यानवे होता है, कर लीजिए। अब इक्यानवे का मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह में, कर दीजिए इक्यानवे का मल्टीप्लाई ग्यारह में। ठीक है, ग्यारह का एक में करेंगे ग्यारह हो जाएगा, कैरी का बना जाएगा। ठीक है, कैरी का बना गया। ग्यारह का नौ में करेंगे निन्यानवे हो जाएगा और कैरी का बन कितना हो जाएगा दोस्तों? सौ हो जाएगा। तो ये हो जाएगा सौ। तो ये हो गया दोस्तों आपका क्या? L.C.M हो जाएगा इस संख्या का। ठीक है, यदि ट्रिक पसंद नहीं आ रही दोस्तों या अच्छा नहीं लग रहा वीडियो तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं और शॉर्ट ट्रिक निकाल के लाऊंगा। ठीक है दोस्तों, मेरे एक भाई ने पूछा था, ठीक है, कि सर आप इतनी छोटी छोटी संख्याओं का L.C.M बता देते हैं, यदि पचास संख्या दे रही हो, इक्यावन दी गई हो और बावन दी गई हो तो इसका L.C.M क्या होगा? ठीक है, ये संख्या दी गई हो तो इसका L.C.M क्या होगा? तो दोस्तों इसका भी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, बस आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए। ठीक है, कैसी भी संख्या हो वीडियो को अंत तक देखते रहिए, सब समझ में आ जाएगा। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पर देखते हैं, तीन है, छः है, सात। ठीक है दोस्तों, तीन छः सात आपको दिया गया है, इसका L.C.M क्या होगा? फिर बता दूं दोस्तों, तीन से छः कट रहा है इसलिए तीन को नहीं लेंगे। ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, ये विषम संख्या है, इसका मल्टीप्लाई करो इससे। यदि नहीं कट रहा, मान लीजिए यहाँ पर ग्यारह होता, नहीं कटता, तो तीनों का मल्टीप्लाई करते फिर, लेकिन तीन से छः कट रहा है इसलिए तीन को छोड़ देंगे। सात छः कितना हो जाएगा? बयालीस हो जाएगा। बयालीस देखिए सात से भी कट जाएगा, छः से भी और तीन से भी कट जाएगा। यही क्या है दोस्तों आपका L.C.M हो जाएगा। ठीक है, जितने भी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको L.C.M निकालना नहीं आता था, L.C.M समझ में नहीं आता था, तो मुझे नहीं लगता इस वीडियो को देखने के बाद कोई कंफ्यूजन रह जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक समझ में आ गया। अब मैं बताता हूँ जो लगातार संख्याएं होती हैं जैसे पचास, इक्यावन, बावन, उनका L.C.M कैसे लेते हैं। ठीक है दोस्तों, उन्हें भी देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पर पचास है, इक्यावन है, बावन है। ठीक है, मेरे पास एक कमेंट आई थी कि सर आप इजी संख्याओं का L.C.M निकालना तो सब बता देते हैं, लेकिन इसका L.C.M क्या होगा, ऐसी संख्याओं का L.C.M निकालना सिखाइए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए मैं ऐसी ट्रिक भी लेकर आया हूं आपके लिए। आपको देखिए क्या करना है, जब लगातार संख्या दी जाए पचास, इक्यावन, बावन, लगातार संख्या दी जाए और उसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, इसमें से कोई भी आपकी, कोई भी आपकी विषम संख्या नहीं है, अभाज्य संख्या नहीं है। ठीक है, अभाज्य संख्या का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, इसमें से कोई आपकी अभाज्य संख्या नहीं है, पचास भी कट जाएगी, इक्यावन भी और बावन भी, ठीक है, दोनों ही कट जाएंगी, तो इसमें कोई भी आपकी अभाज्य संख्या नहीं है। क्या करना है दोस्तों, आपको तीनों का करना है मल्टीप्लाई। ठीक है, तीनों का मल्टीप्लाई करना है, डिवाइडेड बाई टू करना है, बस आपका L.C.M आ जाएगा। क्लियर हो गया।
तीनों का मल्टीप्लाई करना है और डिवाइडेड बाई टू करना है। जब तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे इनका तो कितना आ जाएगा? One three two six double zero. इन तीनों का मल्टीप्लाई इतना आ जाएगा। डिवाइडेड बाई टू कर दो, क्लियर है? डिवाइडेड बाई टू कर देंगे तो कितना मिल जाएगा? Six six three double zero, ये मिल जाएगा। बस यही हो जाएगा इस पूरी संख्या का L.C.M. ठीक है, अब देखिए कुछ स्टूडेंट कहेंगे सर हमें तो मल्टीप्लाई करना नहीं आता इतनी बड़ी संख्या का। तो देखिए दोस्तों, मैंने मल्टीप्लाई का भी शॉर्ट ट्रिक बनाया हुआ है, मल्टीप्लाई करने का भी शॉर्ट ट्रिक का वीडियो मैंने बनाया हुआ है। यदि आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आपको करना क्या होगा, जब लगातार संख्या दी गई है तो उन तीनों संख्याओं का मल्टीप्लाई कर लो, डिवाइडेड बाई टू कर लो, आपका L.C.M आ जाएगा। लेकिन इतना ध्यान रखना इसमें कोई अभाज्य संख्या तो नहीं है। यहां देखेंगे चौदह है, पंद्रह है, सोलह है, तीनों लगातार है और कोई भी अभाज्य संख्या तीनों में से नहीं है। तो आपको क्या करना है, तीनों का मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तीनों का क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। कितना आ जाएगा, इन तीनों का मल्टीप्लाई आ जाएगा तैंतीस साठ, डिवाइडेड बाई टू कर दो, आपका L.C.M आ जाएगा सोलह सौ अस्सी। यही होगा दोस्तों क्या, इसका L.C.M. ठीक है, इसका L.C.M क्या होगा, ये होगा। अब देखिए आगे जब हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें एक संख्या दिखती है उन्नीस, जो कि अभाज्य संख्या है। यहाँ भी कोई अभाज्य संख्या नहीं थी, यहाँ भी अभाज्य संख्या नहीं थी, लेकिन यहाँ पर अभाज्य संख्या आ गई है उन्नीस, बीस, इक्कीस में उन्नीस आपकी एक अभाज्य संख्या आ गई है। करना क्या है, वही करना है, तीनों का मल्टीप्लाई करना है। तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे सेवन नाइन एट जीरो आपका आ जाएगा। इसको डिवाइडेड बाई टू नहीं करना है आपको। ठीक है, जब आपको डिवाइडेड बाई टू कब करना है, जब आपकी कोई भी अभाज्य संख्या इन तीनों में नहीं है। ठीक है, यदि आपकी अभाज्य संख्या आ जाती है तो आपको डिवाइड बाई टू नहीं करना है, यही क्या होगा, इसका L.C.M होगा। क्लियर हो गया। यदि दोस्तों इसमें एक अभाज्य संख्या है, एक में दो अभाज्य संख्या होती तो भी यही छोड़ देते, तीनों अभाज्य संख्या होती तो भी यही इसका L.C.M होता। यदि कोई भी अभाज्य संख्या नहीं है इसकी तरह और इसकी तरह तो डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए, आपका L.C.M निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यदि अभी भी कोई डाउट है किसी भी L.C.M में तो कमेंट बॉक्स में बता देना। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए दोस्तों, ताकि आरपीएफ एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है, सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए। जितने भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, आपके रिलेशन में जितने भी स्टूडेंट हैं, सबके पास वीडियो को सेंड कर दीजिए ताकि सबकी हेल्प हो जाए। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। धन्यवाद।